जापान इंडिया का एक्ट ईस्ट पॉलिसी के अंदर एक काफी इंपॉर्टेंट पार्टनर है और पिछले कुछ समय से इंडिया और जापान की क्लोजनेस काफी ज्यादा इंक्रीज हो रही है। यूजुअली जब भी कोई दो देश पास आते हैं तो उनमें अलग-अलग टाइप के वार्तालाप, कॉन्वर्सेशंस शुरू होते हैं। कई बार प्राइम मिनिस्टर्स, प्रेसिडेंट्स ये सब आपस में मिलते हैं और कई बार जो नीचे लेवल के मिनिस्टर्स होते हैं वो भी आपस में काफी मीटिंग्स करते हैं। ऐसे में डिप्लोमेसी की दुनिया में एक नया टूल इंट्रोड्यूस किया गया कुछ समय पहले, जिसको कहते हैं two plus two dialogue. Two plus two dialogue का मतलब ये होता है कि जब दो देशों के प्राइम मिनिस्टर्स आपस में मिल रहे हैं, वो हो गई टॉप लेवल की बातचीत। लेकिन टू प्लस टू के अंडर किन्हीं भी दो देशों के एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर यानी कि विदेश मंत्री और डिफेंस मिनिस्टर यानी कि रक्षा मंत्री आपस में मिलते हैं। तो यानी कि रिसेंटली इंडिया और जापान के बीच में ये थर्ड टू प्लस टू मीटिंग हुई, जहां पे इंडिया के विदेश मंत्री और रक्षा मंत्री और जापान के एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर और डिफेंस मिनिस्टर ने आपस में बातचीत करी। ये जो टू प्लस टू डायलॉग है ये एक स्पेसिफिक काइंड का टूल है जो इंडिया अलग-अलग देशों के साथ कंडक्ट करता है, ये दिखाने के लिए कि इन देशों के साथ हमारे सिक्योरिटी और डिफेंस के रिलेशंस काफी स्ट्रांग हैं। जैसा यही सेम एक्सरसाइज हम ऑस्ट्रेलिया और यूएस के साथ भी करते हैं to highlight that Australia and US are our important partners. Same चीज हम जापान के साथ थर्ड टाइम कर रहे हैं। ये जो रिसेंटली टू प्लस टू की मीटिंग होती है, इसमें इंडिया जापान के रिलेशंस को लेके क्या-क्या बातचीत होती है, हमारे Prelims और Mains Examination के लिए क्या इंपॉर्टेंट है और किस प्रकार से क्वेश्चन बन सकता है, एसे यानी कि निबंध में how can we use these points, in points का किस प्रकार से प्रयोग किया जा सकता है, I discuss it in this particular lecture. You don't have to write anything, आपको कुछ लिखना नहीं है, क्योंकि इसके पूरे नोट्स जो हैं इंग्लिश और हिंदी दोनों ही भाषाओं में आपको मेरे Telegram चैनल पे मिल जाएंगे, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में और पहले कमेंट के अंदर पिंड है। तो वहां से आप इसकी पूरी पीडीएफ हिंदी और इंग्लिश में डाउनलोड कर सकते हैं। अगर मैं आपको india japan relations का एक कॉन्टेक्स्ट दूं, एक इंट्रोडक्शन दूं, तो इंडिया और जापान ट्वेंटी फोर्टीन, दो हज़ार चौदह से special strategic and global partners हैं। सवाल उठता है कि इस इंफॉर्मेशन का बेनिफिट क्या है। अगर आपको जीएस मेंस पेपर टू में या एसए निबंध में कहीं पे इंडिया जापान के बारे में कुछ लिखना पड़ता है, तो अक्सर मैंने आंसर शीट चेक करते हुए देखा है कि एस्पिरेंट्स यहाँ पे काफी खराब लैंग्वेज का प्रयोग करते हैं और वो ये बोलते हैं कि India Japan are good friends, Bharat और जापान बहुत ही करीबी मित्र हैं। इस टाइप की लैंग्वेज अगर आप आंसर राइटिंग में इस्तेमाल कर रहे हैं तो आपका अच्छा स्कोर नहीं आ सकता।
रादर ये लिखने की बजाय that India and Japan are close friends, कि भारत और जापान बहुत अच्छे मित्र हैं, उसकी जगह आप एक बेटर टर्मिनोलॉजी लिख सकते हैं, that is India and Japan are special strategic and global partners since 2014। अगर आप इस लैंग्वेज का प्रयोग करते हैं तो आपको आंसर राइटिंग में एक एज मिलेगा, आपको एक बढ़ोतरी मिलेगी नंबरों में। तो पूरे लेक्चर में हम सारे के सारे मुद्दे तो एनालाइज करेंगे ही, लेकिन साथ के साथ मैं आपको ये बताता चलूंगा कि मुख्य परीक्षा आंसर राइटिंग में in GS mains paper 2 how you can use these points, in points का प्रयोग किस प्रकार से उत्तर लेखन में किया जा सकता है। तो ये जो हमारी special strategic and global partnership है, ये दर्शाती है कि इंडिया जापान बहुत करीबी मित्र हैं, they are very close friends, चाहे वो डिफेंस हो, सिक्योरिटी हो, टेक्नोलॉजी हो, इकोनॉमी हो, ट्रैवल एंड टूरिज्म हो, एजुकेशन हो, मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज हो, क्लाइमेट चेंज हो, एनर्जी हो, बिजनेस लिंकेजेस हो, अफ्रीका का कॉमन कनेक्शन हो, जितने भी हमारे डोमेन्स हैं उन सब में हम जापान के साथ कोलैबोरेट करते हैं। और उसी कोलैबोरेशन को आगे बढ़ाने के लिए हमारा थर्ड 2+2 ministerial dialogue होता है, जिसमें हमारे विदेश मंत्री और हमारे रक्षा मंत्री, foreign affairs minister and defence minister participate करते हैं। आगे बढ़ने से पहले सीसैट का कॉम्प्रिहेंसिव बैच मेरी वेबसाइट पे अवेलेबल है। एकदम बेसिक से लेकर एडवांस तक आप इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पे पूरा सीसैट कवर किया जाएगा और साथ में bare act analysis of the Indian constitution, जहां पे पूरे संविधान का क्लॉज बाय क्लॉज अंडरस्टैंडिंग किया जाएगा प्री और मेंस के पर्सपेक्टिव से, इंग्लिश और हिंदी में अलॉन्ग विद आंसर राइटिंग। ये दोनों कोर्सेज आप देख सकते हैं, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो अब सवाल उठता है कि ये जो 2+2 मीटिंग हुई, जहां पे external affairs minister S Jaishankar और रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह प्रेजेंट थे, उन्होंने जापान के साथ क्या बातचीत करी? सबसे पहले ये बात हुई कि हमारी और जापान की काफी सारी मिलती जुलती वैल्यूज हैं। देखिए, सपोज करिए आपको पबजी खेलने का शौक है, तो आपकी दोस्ती भी उसी व्यक्ति से होगी जिसको पबजी का शौक होगा। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप बिग बॉस देखते हैं तो आपका अगर कोई दोस्त भी बिग बॉस देख रहा है और आपकी उसके ऊपर कॉन्वर्सेशन शुरू हुई तो आपकी मित्रता ज्यादा गहरी हो जाएगी। कहने का मतलब है आपकी दोस्ती तभी होती है जब आपके पास कॉमन टॉपिक्स होते हैं बात करने के लिए। अगर आपके पास कॉमन टॉपिक्स नहीं है बात करने के लिए तो आपकी मित्रता नहीं हो सकती। कुछ लोगों को क्रिकेट का शौक होता है तो वो साथ में मैच देखते हैं, आईपीएल देखते हैं, उनकी दोस्ती और गहरी होती है। कहने का मतलब है अगर आपको एक रिलेशनशिप को स्ट्रॉन्ग करना है तो वहां पे कॉमन वैल्यूज होना जरूरी है।
इन्हीं कॉमन वैल्यूज को हाईलाइट करते हुए इंडिया और जापान ने बोला कि हमारी दोस्ती किन कारणों से हुई है। आप समझिए, यहां पे हम क्या डिस्कस कर रहे हैं कि डॉक्टर एस जयशंकर और राजनाथ सिंह ने क्या बोला कि इंडिया और जापान जो दोस्त हैं वो दोस्त क्यों हैं, हम वो फैक्टर्स यहां पे बता रहे हैं। उन्होंने बोला कि सबसे पहले इंडिया और जापान दोस्त इसलिए हैं क्योंकि दोनों ही लोकतांत्रिक देश हैं, both of them are democracies, and because of this common shared value of democracy, India and Japan are special strategic and global partners. वहां पे भी डेमोक्रेटिक चुनाव होते हैं, हमारे देश में हर पांच साल में डेमोक्रेटिक चुनाव होते हैं, और हम लोगों की आवाज को दबाने में विश्वास नहीं करते, इसलिए इंडिया और जापान का एक बहुत कॉमन मुद्दा है, दैट इज डेमोक्रेसी। इसी के साथ इंडिया और जापान दोनों ही रूल बेस्ड इंटरनेशनल ऑर्डर चाहते हैं। यहां पे स्लाइड्स में और जो आपको पीडीएफ में डाउनलोड के लिए दूंगा, उधर सब में जितने भी ये इंपॉर्टेंट कीवर्ड्स लिखे हुए हैं, ये सारे कीवर्ड्स वो कीवर्ड्स हैं जो आपको अपने मेंस एग्जामिनेशन में आंसर राइटिंग में और एसे राइटिंग में आपको यूज करने हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैंने यहाँ पे वर्ड लिखा है रूल बेस्ड इंटरनेशनल ऑर्डर, इसका मतलब है कि इंडिया और जापान ये चाहते हैं कि दुनिया में जितने भी रूल्स बने हुए हैं, चाहे वो यूनाइटेड नेशंस के रूल्स हों, United Nation Human Rights Commission के रूल्स हों, United Nations UNCLOS laws of the seas, convention on laws of the seas के समंदर के रूल्स हों, या फिर यूनाइटेड नेशन के कोई और रूल्स हो जैसे कि इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी पे वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के रूल्स हो गए, यूनिसेफ के चाइल्ड राइट्स को लेकर रूल्स हो गए, यूनेस्को के कल्चर रिलेटेड रूल्स हो गए। इंडिया और जापान ये मानते हैं कि जितने भी ग्लोबल रूल्स हैं उन सबको फॉलो किया जाए। बेसिकली ये इशारा चाइना और रशिया जैसे देशों की तरफ था जो इंटरनेशनल रूल्स को फॉलो नहीं करते और एक्सपेंशनिज्म में बिलीव करते हैं कि फॉर एग्जांपल चाइना कभी लद्दाख में, कभी अरुणाचल में, कभी भूटान में, कभी जापान के पास सेनकाकू आइलैंड में और कभी साउथ चाइना सी में ताइवान में अपना कब्जा जमाने की कोशिश करता है। तो इंडिया जापान ने चाइना की तरफ स्पेसिफिकली एक इशारा करते हुए बोला कि जैसे इंडिया और जापान दुनिया के रूल्स को मानते हैं, यूनाइटेड नेशन के रूल्स को मानते हैं, उसी प्रकार से सभी देशों को दुनिया के रूल्स को मानना चाहिए, चाइना की तरफ इशारा करते हुए बोला गया। तो आप समझिए कि एक कॉमन वैल्यू हो गई डेमोक्रेसी और दूसरी कॉमन वैल्यू है हमारी रूल बेस्ड इंटरनेशनल ऑर्डर, कि हम कैसी दुनिया चाहते हैं, हम किस प्रकार का ग्लोब चाहते हैं। We want an international order that is rule based, जो दुनिया में जो कायदे कानून और नियम है उनको फॉलो करे।
इंडिया जापान बिलीव करते हैं कि there should be implementation of UN charter. जैसे हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में प्रियम्बल होता है, वैसे ही आप मान के चलिए कि यूनाइटेड नेशंस का एक बहुत इंपॉर्टेंट समरी डॉक्यूमेंट है जिसे हम चार्टर बोलते हैं। जैसे हमारा प्रियम्बल जो है that is summary of the constitution, वैसे ही यूनाइटेड नेशंस का जो चार्टर है वो काइंड ऑफ समरी है कि यूनाइटेड नेशंस किस प्रकार की दुनिया की स्थापना करना चाहता है, what kind of a world order United Nations want to establish, that is written in UN charter. तो हम ये चाहते हैं कि पूरी दुनिया यूएन चार्टर के हिसाब से चलनी चाहिए। ऑल्सो इंडिया जापान दोनों ही सॉवरेंटी और टेरिटोरियल इंटीग्रिटी की रिस्पेक्ट करते हैं, यानी कि हम चाहते हैं और जापान भी चाहता है कि दुनिया के सारे देश आजाद रहें, उनमें संप्रभुता बनी रहे। They should be sovereign, they should be able to take their own decisions and territorial integrity बनी रहनी चाहिए कि कोई एक देश दूसरे देश के ऊपर अटैक ना करे, कोई एक देश दूसरे देश की जमीन को हड़पने की कोशिश ना करे। No country should try and encroach upon the borders of the other country. It means we respect the sovereignty and the territorial integrity of other countries. कहने का अभिप्राय यह है कि भारत और जापान दोनों ही ये चाहते हैं कि चाइना और रशिया जैसे देश जो कभी यूक्रेन पे, कभी साउथ चाइना सी में, कभी नाइन डैश लाइन के माध्यम से, कभी अरुणाचल में, कभी सिक्किम में, कभी लद्दाख में, जो अलग अलग एरियाज में एनक्रोचमेंट करने की कोशिश करते हैं, वो नहीं होना चाहिए, क्योंकि हम ये बिलीव करते हैं कि हर देश की संप्रभुता और अखंडता बनी रहनी चाहिए। अब मान लीजिए अगर कोई डिस्प्यूट होता भी है तो इंडिया और जापान की एक कॉमन वैल्यू है कि जितने भी डिस्प्यूट्स हैं उनका पीसफुल रेजोल्यूशन होना चाहिए विदाउट यूज ऑफ फोर्स। कि मान लीजिए अगर इंडिया और बांग्लादेश का एक आइलैंड के ऊपर कंफ्लिक्ट था, सागर आइलैंड के ऊपर, न्यू मूर आइलैंड के ऊपर कंफ्लिक्ट था, तो हमने उसे इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन के थ्रू सॉल्व करने की कोशिश करी, हमने बांग्लादेश के साथ युद्ध नहीं करा। हमारा अगर श्रीलंका के साथ कच्चा तीवू के ऊपर कंफ्लिक्ट था तो हमने पीसफुल बातचीत से उसे रिजॉल्व करने की कोशिश करी। हम चाइना और पाकिस्तान जैसे नहीं हैं कि अगर बॉर्डर का डिस्प्यूट हो जाए तो दूसरे के ऊपर युद्ध करने लगो, लड़ाई करने लगो, आतंकवाद करने लगो। यानी कि इंडिया और जापान की एक कॉमन वैल्यू है कि हम पीसफुल रेजोल्यूशन ऑफ डिस्प्यूट चाहते हैं। आप ये सोच रहे होंगे कि ये सारे पॉइंट्स मैं आपको क्यों बता रहा हूं। ये सारे पॉइंट्स मैं आपको इसलिए बता रहा हूं क्योंकि डॉक्टर एस जयशंकर और राजनाथ सिंह ने इन पॉइंट्स को बोला है अपनी 2+2 मीटिंग में, इन पॉइंट्स का नाम लिया गया है और इसलिए हमारे मेंस एग्जामिनेशन मुख्य परीक्षा के लिए ये सारे कीवर्ड्स काफी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। आपसे पूछा जा सकता है जीएस पेपर 2 में कि बताइए ऐसे कौन से इंपॉर्टेंट टेनेट्स हैं, ऐसे कौन से इंपॉर्टेंट फैसेट्स हैं जो भारत की विदेश नीति के एक अभिन्न हिस्सा हैं 21वीं सदी में। What are the integral components of the foreign policy of India in the 21st century? And you'll be asked, you'll be required to mention all these points in detail along with the examples in the answer. इसीलिए इन सारे मुद्दों के ऊपर मैं और ज्यादा प्रकाश डालने की कोशिश कर रहा हूं।
ये पॉइंट्स आपको एक पूरा 200 वर्ड का आंसर देते हैं कि हमारी विदेश नीति के क्या-क्या एलिमेंट्स हैं। तो पीसफुल सेटलमेंट ऑफ डिस्प्यूट्स हो गया without the use of force, कि बिना हथियारों के, बिना न्यूक्लियर धमकी के, बिना एयरफोर्स नेवी आर्मी का इस्तेमाल करते हुए डिप्लोमेटिक बातचीत के through peaceful resolution of disputes होना चाहिए। साथ में एक बहुत इंपॉर्टेंट कीवर्ड जो यूज किया गया, that is no unilateral change of status quo. No unilateral change of status quo, इसका क्या मतलब होता है? बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है और ये चाइना के कॉन्टेक्स्ट में रेफर किया गया है। It is mentioned in context of China. ठीक है, क्या होता है इस शब्द का मतलब? बेसिकली इस वर्ड का मतलब है कि अगर दो देशों के बीच में कंफ्लिक्ट है तो कोई भी देश अपनी मर्जी से अपने खुद के मैप्स ना निकाले। फॉर एग्जाम्पल चाइना कई बार क्या करता है, यहां पे आप देखिए ये अरुणाचल प्रदेश है, चाइना कई बार क्या करता है, अपने खुद के मैप्स इशू कर देगा और कहेगा कि आज से अरुणाचल हमारे मैप में दिखाया जाएगा। कई बार कहता है कि सिक्किम आज से हमारे मैप में दिखाया जाएगा। पाकिस्तान क्या करता है, कई बार हमारे जम्मू कश्मीर को अपने मैप में दिखाने लगता है। चाइना कई बार क्या करता है, ऐसे मैप्स इशू करता है कि ताइवान को भी अपने अंदर ही दिखाने लगता है। चाइना कई बार ऐसे मैप्स इशू करता है कि ये पूरे साउथ चाइना सी को अपने मैप में दिखाने लगता है कि ये हमारी ही टेरिटरी है। यानी कि जहां पे भी डिस्प्यूट्स चल रहे हैं, ये चाइना पाकिस्तान जैसे देश क्या करते हैं, ये इन डिस्प्यूट्स को रिजॉल्व नहीं करते, बल्कि अपने आप अपने मैप जारी कर देते हैं कि हाँ आज से अरुणाचल हमारा, आज से साउथ चाइना सी हमारा, आज से ताइवान हमारा, आज से कश्मीर हमारा, आज से लद्दाख हमारा, आज से अक्साई चिन हमारा। इस प्रकार से ये देश अलग-अलग मैप्स इशू करके बताते हैं कि देखिए हम तो एक कंफ्लिक्ट जीत गए हैं। इसे कहते हैं unilateral change of status quo, कि अपने मन मर्जी से जो ठीक लग रहा है वो बदलाव कर दो, दूसरे देश से पूछो ही मत। दिस इज रॉन्ग, ये गलत बात है, क्योंकि भारत बिलीव करता है कि अगर आपका कहीं पर कंफ्लिक्ट हो रहा है तो उसमें पीसफुल सेटलमेंट होना चाहिए, ये नहीं कि अपने मन मर्जी से यूनिलेटरली आपने स्टेटस क्वो को चेंज कर दिया। तो आपको ध्यान रखना है कि इंडिया और जापान की कॉमन वैल्यू है कि अगर कहीं पे भी कंफ्लिक्ट हो रहा है तो उसको पीसफुली रिजॉल्व किया जाए बातचीत के थ्रू। ऐसा नहीं कि या तो हथियारों का इस्तेमाल कर लिया या अपने मन मर्जी से जो आया वो निर्णय सुना दिया कि हाँ मैं चाइना हूं, मेरे पास न्यूक्लियर हथियार हैं, आज से ताइवान मेरा है, मेरे को कोई कुछ नहीं बोलेगा। नहीं, इस प्रकार से unilateral change of status quo नहीं होना चाहिए। साथ में ये तो हमने देखा कि आज की तारीख में फॉरेन पॉलिसी में इंडिया और जापान कहां पे सिमिलर थॉट रखते हैं, लेकिन एक बहुत इंपॉर्टेंट बात बोली जापान के फॉरेन मिनिस्टर ने। उन्होंने बोला कि इंडिया और जापान टॉलरेंट नेशंस हैं।
ठीक है, तो क्वेश्चन उठता है कि ये जो टॉलरेंस आती है ये कहां से आती है? बेसिकली बुद्धिज्म इंडिया में ओरिजिनेट होता है और सिक्स्थ सेंचुरी में जापान ट्रैवल करता है। एक कॉमन जो बुद्धिज्म की टीचिंग्स हैं वो इंडिया और जापान दोनों जगह हैं। और बुद्धिज्म क्या कहता है? बुद्धिज्म कहता है कि आपको हमेशा जो भी डिस्प्यूट है उसको शांति से रिजॉल्व करना है। Buddhism is the religion of peace, वो कभी भी वायलेंस को प्रमोट नहीं करता। तो जापान के फॉरेन मिनिस्टर ने बोला कि जो हमारी कॉमन बुद्धिस्ट लिंकेजेस हैं, इस वजह से भी भारत और जापान हमेशा पीसफुल रेजोल्यूशन ऑफ डिस्प्यूट्स में बिलीव करते हैं, unilateral change of status quo, military conflict में बिलीव नहीं करते। तो आप समझिए, आपका यहां से पूरा एक इंट्रोडक्शन का पैराग्राफ तैयार हो गया मेंस एग्जामिनेशन का। एसे में अगर आपको लिखना है कि भारत की फॉरेन पॉलिसी के क्या-क्या इंपॉर्टेंट पिलर्स हैं, तो वो भी हम यहां से पकड़ सकते हैं कि हम UN charter, rule based world order, no use of force for resolution of disputes, no unilateral change of status quo and respect for territorial integrity and sovereignty में बिलीव करते हैं, और ये हमारी फॉरेन पॉलिसी के इंपॉर्टेंट पिलर्स हैं। तो ये जब कॉमन वैल्यूज डिस्कस हुई, उसके बाद फिर हम आए और स्पेसिफिक बातों पे कि ठीक है, ये हमारी कॉमन वैल्यूज हैं और हम चाहते हैं कि इनको हम आगे बढ़ावा दें, लेकिन अब सवाल उठता है कि इंडिया और जापान सबसे ज्यादा कोऑपरेट कहां पे कर रहे हैं। ये वाला जो पूरा रीजन है, अफ्रीका से लेकर ऑस्ट्रेलिया तक का, ये ये जो पूरा रीजन आप देख रहे हैं इधर, this entire region is known as Indo Pacific area. ये जो पूरा एरिया है ये इंडो पैसिफिक एरिया है। इस इंडो पैसिफिक एरिया में चाइना धीरे धीरे अपना एक्सपेंशनिज्म कर रहा है, चाइनीज एक्सपेंशनिज्म। इस पूरे इंडो पैसिफिक एरिया में हमें चाइनीज एक्सपेंशनिज्म देखने को मिलता है कि चाइना कहता है कि साउथ चाइना सी भी मेरा है, चाइना कहता है ताइवान भी मेरा है, चाइना इधर वाले जो आइलैंड्स हैं उनके ऊपर भी अपने मिलिट्री बेसेस बना रहा है, चाइना यहां पे भी इस एरिया में श्रीलंका, मालदीव्स, कीनिया, जिबूती, इधर भी अपने मिलिट्री बेसेस एस्टैब्लिश करने की कोशिश कर रहा है। चाइना यहां पे म्यांमार और बांग्लादेश में भी अपने मिलिट्री बेसेस एस्टैब्लिश करने की कोशिश कर रहा है। और ऐसे में यहां पे पूरे एरिया में चाइनीज एक्सपेंशनिज्म काफी तेजी से बढ़ रहा है, यानी कि चाइना का जो विस्तारवाद है वो काफी तेजी से हमें देखने को मिलता है। इवन यहां पे एक आइलैंड है दैट इज सेनकाकू आइलैंड। वो सेनकाकू आइलैंड जो है आज की तारीख में जापान के पास है, लेकिन चाइना कहता है वो आइलैंड भी मेरा ही है। तो इस पूरे एरिया में, इस पूरे इंडो पैसिफिक एरिया में चाइना धीरे धीरे एक एक्सपेंशनिस्ट पॉलिसी फॉलो कर रहा है, एक एक्सपेंशनिज्म फॉलो कर रहा है। आप समझिए कि अगर चाइना यहां पे एक्सपैंड होता है तो वो इंडिया के लिए एक सिक्योरिटी खतरा है कि अगर चाइना इंडिया के आसपास अपने मिलिट्री बेसेस बना लेगा तो आपको पता है चाइना और इंडिया के कंफ्लिक्ट हमेशा चालू रहते हैं, तो हमारे ऊपर एक सिक्योरिटी थ्रेट यहां से बढ़ता है। तो क्लियरली इंडिया नहीं चाहता कि चाइना का इस पूरे एरिया में एक्सपेंशनिज्म हो। सिमिलरली जापान भी बुद्धिस्ट पॉलिसी फॉलो करता है और जापान भी नहीं चाहता कि चाइना का इस पूरे एरिया में एक्सपेंशनिज्म होना चाहिए, इसलिए जापान भी चाइना के एक्सपेंशनिज्म को रोकना चाहता है। इधर ऑस्ट्रेलिया हो गया या फिर ये आसियान के देश हो गए, ये जो सारे देश हैं, जो सारे एरियाज हैं, ये नहीं चाहते कि यहाँ पे चाइना का एक्सपेंशनिज्म हो और चाइना अपने मिलिट्री बेसिस इस पूरे एरिया में स्प्रेड करे। और इस कारण से इंडिया और जापान एक पॉलिसी फॉलो करते हैं, that is the policy of Indo Pacific. कि जो पूरा हिंद महासागर का एरिया है, प्रशांत महासागर का एरिया है, यहां पे चाइना को रोकने के लिए क्या पॉलिसी फॉलो की जानी चाहिए। यानी कि ये जो इंडो पैसिफिक एरिया है, यहां पे इंडिया का और जापान का क्या आउटलुक है, आसियान के साथ हम कैसे एंगेज करेंगे, ऑस्ट्रेलिया के साथ हम कैसे एंगेज करेंगे, उन सारे मुद्दों के ऊपर बात की गई इस इंडो पैसिफिक वाले पिलर के अंदर। तो इंडिया और जापान का एक्ट ईस्ट और कॉमन वैल्यूज के साथ साथ एक बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट जो है that is this entire Indo Pacific area. Indo Pacific में सबसे पहली जो बात की गई that is about free and open Indo Pacific. एक ऐसा इंडो पैसिफिक एरिया जो कि इंक्लूसिव होना चाहिए, पीसफुल होना चाहिए और प्रॉस्परस होना चाहिए। इसका बेसिकली मतलब यह है, ये जो पूरा का पूरा रेफरेंस है ये चाइना की तरफ है और यहां पे राजनाथ सिंह और एस जयशंकर ने बोलने की कोशिश करी कि देखिए चाइना जो यहां पे एक्सपेंशनिज्म फॉलो कर रहा है उससे छोटे देशों को प्रॉब्लम हो रही है। जैसे कि चाइना कई बार ताइवान को दबाता है, कई बार फिलीपाइंस को दबाता है, कई बार वियतनाम को दबाता है और कहता है कि नहीं ये पूरा समंदर जो है मेरा है, यहां से ताइवान, वियतनाम और फिलीपींस के शिप्स नहीं निकलेंगे। कई बार इंडोनेशिया को दबाता है और कहता है कि नहीं यहां से इंडोनेशिया के शिप्स नहीं निकलेंगे। कई बार इंडिया के शिप्स को भी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ी है, कई बार जापान के भी शिप्स को प्रॉब्लम फेस करनी पड़ी है। यानी कि चाइना जो है यहाँ पे ऑब्स्ट्रक्शन एक जो है बीच में रोड़ा डाल रहा है कि नहीं, मैं यहां से आपको नहीं निकलने दूंगा। ऐसे में इंडिया और Japan free and open Indo Pacific चाहते हैं कि जो एक खुला हुआ इंडो पैसिफिक हो, एक स्वतंत्र इंडो पैसिफिक हो, कि जिसको यहां से अपने शिप्स निकालने हैं वो निकाल सकता है, जिसको यहां से अपना ट्रेड, कार्गो, सामान निकालना है वो निकाल सकता है, और ये पूरा एरिया इंक्लूसिव होना चाहिए। इंक्लूसिव का मतलब है कि चाहे कोई छोटा देश हो या बड़ा देश हो, सबके पास इंडो पैसिफिक में अपने शिप्स निकालने की आजादी होनी चाहिए। पीसफुल तरीके से आप शिप्स निकालिए, कोई भी वायलेंस नहीं होना चाहिए और सारे ही देशों का विकास होना चाहिए। तो इंडिया इंडो पैसिफिक एरिया में इंक्लूसिव डेवलपमेंट चाहता है, यानी कि वो ये चाहता है कि चाइना जो अपने एक्सपेंशनिज्म के अंडर दूसरे देशों में बाधा बन रहा है, दूसरे देशों को रोकने की कोशिश कर रहा है, वो नहीं होना चाहिए। साथ में इंडिया और जापान ने बोला कि अगर हमें इंडो पैसिफिक को फ्री, ओपन, इंक्लूसिव, पीसफुल और प्रॉस्परस बनाना है, देखिए जब भी इंडिया की Indo-Pacific Policy की बात आए मुख्य परीक्षा जीएस पेपर टू में, तो आपको ये पांच कीवर्ड्स हमेशा लिखना है जो मैंने यहाँ पे लिखे हुए हैं, free, open, peaceful, inclusive and prosperous. ये बहुत इंपॉर्टेंट कीवर्ड्स हैं जो हर कॉन्वर्सेशन में डॉक्टर एस जयशंकर, राजनाथ सिंह और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस्तेमाल करते हैं। अगर आप चाहें तो यहां पे freedom of navigation and overflight भी मेंशन कर सकते हैं कि India freedom of navigation and overflight भी चाहता है। And freedom of navigation and overflight का मतलब होता है कि इस पूरे इंडो पैसिफिक एरिया से, इस पूरे साउथ चाइना सी वाले एरिया से हमारे शिप्स, हमारे हवाई जहाज ठीक तरीके से निकल पाए। तो आपको ये जो freedom of navigation and overflight है, ये कीवर्ड भी आप मेंशन कर सकते हैं। ठीक है, तो अब हमने देखा कि इस पूरे इंडो पैसिफिक में ये जो है सबसे इंपॉर्टेंट एरिया है जिसको हम कहते हैं आसियान। आसियान के दस देश। जापान और इंडिया ने डिस्कस करा कि अगर हम इंडो पैसिफिक को फ्री, ओपन, इंक्लूसिव बनाना चाहते हैं तो उसमें हमें आसियान के देशों के साथ कोलैबोरेट करना पड़ेगा, यानी कि ASEAN Centrality. ASEAN Centrality का मतलब है कि जब भी इस पूरे इंडो पैसिफिक एरिया की बात होगी, इस इंडो पैसिफिक एरिया में क्योंकि आसियान देश एकदम इसके सेंटर पे हैं, इनका कोलैबोरेशन, इनका कोऑपरेशन बहुत जरूरी है कि Thailand, Laos, Vietnam, Cambodia, Indonesia, Singapore, ये सारे जो देश हैं ये इंडिया और जापान के साथ कोलैबोरेट करें और इंडो पैसिफिक को फ्री, ओपन और इंक्लूसिव बनाने की कोशिश करें। इसलिए यहां पे एक कीवर्ड इस्तेमाल किया गया, दैट इज ASEAN Centrality, कि आसियान जो है हमारी Indo-Pacific Policy के एकदम सेंटर पे है, उसकी ज्योग्राफिक लोकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है और बिना आसियान के देशों के कंट्रीब्यूशन सपोर्ट के हम चाइना को नहीं रोक सकते। लेकिन आप यहाँ पे डिप्लोमेसी की खूबसूरती समझिए, हमने ये सारी बातें चाइना के कॉन्टेक्स्ट में करी, लेकिन डॉक्टर एस जयशंकर ने और राजनाथ सिंह ने कहीं पे भी चाइना का नाम नहीं लिया, उन्होंने कहीं पे भी चाइना का यहाँ पे मेंशन नहीं किया। तो आप ये समझिए कि डिप्लोमेसी का मतलब होता है इशारों में बात करना। यहां पे बात की गई free, open, inclusive, prosperous and peaceful Indo Pacific. Examiner अपने आप समझ जाएगा कि यहाँ पे चाइना को रोकने की बात की जा रही है, क्योंकि इस पूरे एरिया में जो सबसे ज्यादा विस्तारवाद, एक्सपेंशनिज्म दिखा रहा है that country is China only, और चाइना की वजह से ही वियतनाम, थाईलैंड, लाओस, कंबोडिया, इन जैसे देशों को, जो छोटे देश हैं, इनको प्रॉब्लम हो रही है। तो अगर आप लिखते हो कि हमारे को free, open, inclusive Indo Pacific चाहिए, तो एग्जामिनर अपने आप समझेंगे कि हाँ, ये जो कैंडिडेट है ये मेरे को बताने की कोशिश कर रहा है कि चाइना ने अपना विस्तारवाद रोकना चाहिए, China should stop its expansionism and smaller countries like Vietnam, Taiwan etcetera, they should get more freedom in the Indo-Pacific area. और उसमें, उस पूरी पॉलिसी में आसियान जो है हमारे सेंटर पे होगा कि बिना आसियान के सपोर्ट और कोऑपरेशन के हम इस ऑब्जेक्टिव को पूरा नहीं कर सकते। इसलिए आसियान का इस पॉलिसी में सेंट्रल रोल बहुत इंपॉर्टेंट है and that is why Doctor S Jaishankar use this word, that is ASEAN centrality. तो क्वेश्चन उठता है कि ये जो वर्ड है ASEAN Unity, ये क्यों इस्तेमाल किया गया? ये जो कीवर्ड है ASEAN Unity, ये यहां पे क्यों इस्तेमाल किया गया? बेसिकली ASEAN Unity का मतलब है आसियान में टेन नेशंस हैं, दस कंट्री हैं। यहां पे कुछ ऐसे देश हैं जो चाइना के फेवर में हैं, जिनका चाइना बहुत अच्छा दोस्त है, चाइना जहां पे काफी सारी इन्वेस्टमेंट्स कर रहा है, और वहीं कुछ ऐसे देश हैं जो चाइना के एकदम खिलाफ हैं। यानी कि आप ये समझिए कि एक पूरा परिवार है, एक परिवार में कुछ लोगों को एक रिश्तेदार पसंद है और कुछ लोगों को एक रिश्तेदार नहीं पसंद। आपके यहाँ बर्थडे पार्टी है, आपने सोचा कि यार उन रिश्तेदार को बुलाना है नहीं बुलाना, आधे लोग कह रहे हैं नहीं बुलाना, आधे लोग कह रहे हैं बुलाना है, आपकी आपस में लड़ाई हो गई। वही परिवार आसियान है कि कुछ देश चाइना के फेवर में हैं जो कहते हैं चाइना हमारा बहुत अच्छा दोस्त है, हमें चाइना के साथ दोस्ती मेंटेन करनी है, और कुछ देश ये कहते हैं कि चाइना एकदम खराब देश है, वो साउथ चाइना सी और इंडो पैसिफिक में हमारे एक्सेस को रोकता है।
मतलब कि आसियान के देशों में इस बात को लेके एक मतभेद आने लगा है। There is a kind of a division within the ASEAN countries. लेकिन अगर आसियान डिवाइड हो गया, अगर आसियान टूट गया, तो उससे हमारी इंडो पैसिफिक की पॉलिसी काफी कमजोर होगी और हम नहीं चाहते कि आसियान ब्रेक हो, हम नहीं चाहते कि आसियान टूटे। इसलिए इंडिया और जापान ने बोला कि हम दोनों देश मिलकर कोशिश करेंगे कि आसियान टूटे नहीं और उसकी जो यूनिटी है वो बनी रहे। And that is why centrality and unity of ASEAN is very important कि आसियान ना तो टूटना चाहिए चाइना के चलते और वो एकदम सेंट्रल में रहना चाहिए कि आसियान के कोऑपरेशन के साथ ही हम अपनी Indo-Pacific Policy को स्टेबल और सक्सेसफुल बना सकते हैं। तो जब भी Indo-Pacific Policy की बात आए जीएस पेपर टू में, एसए में, हमेशा आपको आसियान यूनिटी एंड सेंट्रलिटी जैसे कीवर्ड्स मेंशन करने हैं। यानी कि अगर आप ये कीवर्ड्स मेंशन करते हैं तो लगभग आपके हंड्रेड से वन ट्वेंटी वर्ड्स आराम से कवर हो जाएंगे विद क्वालिटी वर्ड्स। तो ये इंपॉर्टेंट कीवर्ड्स को आपको समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। ये जो आसियान के दस देश हैं, इन दस देशों की एक पॉलिसी है जिसको कहते हैं ASEAN outlook on Indo Pacific. जैसे इंडिया की पॉलिसी है Indo-Pacific Policy, वैसे ही डिट्टो सेम आसियान की भी Indo-Pacific Policy है, बस उसका नाम अलग है, that is ASEAN outlook on Indo Pacific. इस पॉलिसी में आसियान के देश वही सेम बात करते हैं कि freedom of navigation, overflight, free, open, inclusive, prosperous and peaceful Indo Pacific, वही सब बातें आसियान के देश भी करते हैं। तो इंडिया और जापान की टू प्लस टू मीटिंग में यह बोला गया कि हम आसियान की इस पॉलिसी का समर्थन करते हैं और हम चाहते हैं कि आसियान की यह पॉलिसी सक्सेसफुल हो। तो अब ये समझिए कि इंडो पैसिफिक इंडिया और जापान की फॉरेन पॉलिसी का कितना बड़ा हिस्सा है और जब टू प्लस टू मीटिंग हुई इन दोनों देशों में तो इंडो पैसिफिक एक कितना बड़ा पिलर था। साथ में आपको यह भी पता है कि देखिए कि अगर मैं इंडिया जापान की बात करता हूं और उसमें भी अगर मैं इंडो पैसिफिक की बात करूं तो हमारे जितने भी इनिशिएटिव्स हैं उनको हम दो पिलर्स में डिवाइड कर सकते हैं।
एक हो गए बायलेटरल पिलर्स जहां पे सिर्फ और सिर्फ इंडिया जापान बात करेंगे, और एक हो गए मल्टीलेटरल पिलर जहां पे और भी देश आ सकते हैं, जिसका एग्जांपल है क्वाड, जहां पे यूएस और ऑस्ट्रेलिया भी आ जाते हैं। तो आपको यह ध्यान रखना है कि इंडो पैसिफिक का जो हमारा कोलैबोरेशन है वो सिर्फ बायलेटरल नहीं है, यानी कि इंडिया जापान ने क्या बोला कि इंडो पैसिफिक हमारे लिए इतना इंपॉर्टेंट है कि हम उसमें आपस में तो बात करेंगे ही, लेकिन दूसरे दोस्तों के साथ भी इसमें बात करेंगे। फॉर एग्जाम्पल, आपको अपना करियर डिसाइड करना है, अब वो बहुत इंपॉर्टेंट मुद्दा है। आपने कहा अपने फ्रेंड से कि सुनो मैं तुम्हारे साथ डिस्कस करूंगा, आपने अपने फ्रेंड के साथ डिस्कस करा, लेकिन फिर वो इतना इंपॉर्टेंट मसला है कि जब आपके और फ्रेंड्स मिले तो आपने वो मैटर दोबारा से उठाया और दोबारा से उस करियर के मुद्दे के ऊपर बातचीत करी। सिमिलरली ऐसे ही जो इंपॉर्टेंट मैटर्स होते हैं उसको ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ डिस्कस किया जाता है। इंडिया जापान के लिए इंडो पैसिफिक इतना इंपॉर्टेंट है कि उन्होंने बोला कि हम सबसे पहले आपस में तो बातचीत करेंगे ही, लेकिन फिर जो हमारे दूसरे दोस्त हैं जैसे कि यूएस और ऑस्ट्रेलिया हो गए, उनके साथ भी हम इंडो पैसिफिक में कोऑपरेशन प्रमोट करेंगे। तो यहां पे यही बोला गया कि क्वाड वाला जो ग्रुप है हमारा, उसमें भी हम इंडो पैसिफिक, ASEAN Centrality और ASEAN Unity के एजेंडा को प्रमोट करेंगे। यानी कि इंडिया जापान आपस में तो बातचीत करेंगे ही, लेकिन यूएस और ऑस्ट्रेलिया के साथ भी इंडो पैसिफिक में कोलैबोरेशन को इंक्रीज किया जाएगा। तो आपको ये हमेशा ध्यान रखना है ये वाला डायग्राम कि इंडिया जापान का जितना भी इंडो पैसिफिक कोलैबोरेशन है वो बायलेटरल भी है और वो मल्टीलेटरल भी है। आपको इसी फ्लो चार्ट की तरह अपने दिमाग में ये चीज को बैठाना है। अब क्योंकि ये जो पूरा डायलॉग था 2+2, इसमें डिफेंस और एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर्स इन्वॉल्व थे, तो यहां पे जायज सी बात है कि डिफेंस की बहुत सारी बात होगी कि इंडिया और जापान का जो डिफेंस रिलेशनशिप है वो किस प्रकार से आगे बढ़ रहा है। उसमें सबसे इंपॉर्टेंट कीवर्ड जो मैं आपको बताऊंगा that is multi layered dialogue architecture. सुनने में लगता है कि सर ये कितना भारी भरकम शब्द है। बेसिकली ये शब्द डॉक्टर एस जयशंकर ने यूज करा था, मल्टी लेयर्ड डायलॉग आर्किटेक्चर। इसका मतलब ये होता है कि हम जो बातचीत कर रहे हैं वो अलग-अलग तरीके से बात करेंगे डिफेंस और सिक्योरिटी की। मतलब कि इसको थोड़ा और इजी तरीके से समझते हैं कि अगर आप और मैं बात कर रहे हैं, सपोज आप और मैं बहुत अच्छे दोस्त हैं, हम करना चाहते हैं मल्टी लेयर्ड डायलॉग, तो मैं आपसे क्या कहूंगा, सुनो व्हाट्सएप पे भी बात करते हैं, एसएमएस पे भी बात करते हैं, नॉर्मल फोन कॉल पे भी बात करेंगे, इंस्टा पे भी बात करेंगे, ट्विटर पे भी बात करेंगे, फेसबुक पे भी बात करेंगे, स्नैपचैट पे भी बात करेंगे, थ्रेड्स पे भी बात करेंगे, ईमेल पे भी बात करेंगे, Telegram पे भी बात करेंगे, हम अलग-अलग जगह पे बात करेंगे।
सिमिलरली इंडिया और जापान ने बोला कि हम अलग अलग लेवल्स पे अपने डिफेंस रिलेशनशिप को आगे बढ़ाएंगे, जिससे हमारी जो स्पेशल स्ट्रेटेजिक और ग्लोबल पार्टनरशिप है उसको बढ़ावा मिल सके। यूजुअली क्या होता है, जिन देशों के साथ हमारे बहुत गहरे संबंध नहीं है उनके साथ हम सिर्फ ऐसे नॉर्मल बातचीत करते हैं कि अपने एक मिनिस्टर को भेज दिया, हाँ जी सर आप जाइए बात करके आइए। लेकिन अगर हम जापान जैसे स्पेशल पार्टनर की बात करते हैं तो यहां पे एक लेवल पे डायलॉग से कुछ नहीं होगा, एक मंत्री के बात करने से कुछ नहीं होगा, क्योंकि हमारा कोऑपरेशन काफी गहरा होना चाहिए। इसलिए हम मल्टी लेयर डायलॉग आर्किटेक्चर की बात करते हैं कि अलग अलग लेवल्स पे, आर्मी चीफ के लेवल पे, स्टाफ चीफ ऑफ स्टाफ के लेवल पे, डिफेंस मिनिस्टर के लेवल पे, एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर के लेवल पे, इंपॉर्टेंट कमिटीज के थ्रू, प्राइम मिनिस्टर्स के थ्रू हमारी बातचीत होनी चाहिए, हमारे जो एंगेजमेंट्स हैं वो बढ़ने चाहिए। तो जब भी इंडिया और जापान की डिफेंस और सिक्योरिटी के ऊपर क्वेश्चन आएगा, हम हमेशा मल्टी लेयर आर्किटेक्चर की बात करेंगे, जिसमें क्या क्या इंक्लूडेड है। डिफेंस पॉलिसी डायलॉग, ये वाले जो पॉइंट्स हैं ये आपको याद करने पड़ेंगे, फैक्चुअल हैं ये, ये ऐसे फॉर्डर पॉइंट्स हैं जो आपको सीधा सीधा मेंस एग्जामिनेशन में लिखने होंगे। तो ये सारे फॉर्डर पॉइंट्स मैंने स्लाइड में मेंशन कर दिया, आपको पीडीएफ डाउनलोड कर लेना Telegram से मेरे, राइट। डिफेंस पॉलिसी डायलॉग हो गया, फॉरेन ऑफिस कंसल्टेशन हो गया, disarmament and non proliferation dialogue हो गया। ये बेसिकली एक डायलॉग है कि हमें दुनिया में हथियार किस तरीके से कम करने चाहिए। साइबर सिक्योरिटी के लिए साइबर डायलॉग हो गया, India Japan working group on counter terrorism हो गया। अब देखिए कि यहाँ पे सिक्योरिटी के कितने सारे अलग अलग आयाम, अलग अलग contours हैं कि हम साइबर सिक्योरिटी पे भी बात कर रहे हैं, हम आतंकवाद को खत्म करने पे भी बात कर रहे हैं, हम दुनिया से हथियारों को खत्म करने की भी बात कर रहे हैं, डिफेंस में हमारा ट्रेड कैसे बढ़ सकता है उस बारे में भी बात कर रहे हैं, and joint declaration of security cooperation 2008। ये काफी इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है जो इंडिया और जापान ने 2008 में साइन करा था कि हम किस प्रकार से अपनी security cooperation को आगे बढ़ा सकते हैं, राइट। तो ये जो फॉर्डर पॉइंट्स हैं कि किन किन लेवल पे हमारा मल्टी लेयर आर्किटेक्चर चल रहा है, ये सारे पॉइंट्स आपको याद करने होंगे। India Japan जीएस पेपर टू में जो भी क्वेश्चन आएगा उधर ये पॉइंट्स आपको लिखने होंगे कि हम डिफेंस और security cooperation को किस प्रकार से जापान के साथ इंक्रीज कर रहे हैं। अच्छा, मैं आपको एक चीज और बताता हूं यहाँ पे, अगर हम डिफेंस और सिक्योरिटी की बात करते हैं।
तो हमेशा आप इसको थ्री पिलर्स में डिवाइड करेंगे। ऑलवेज डिफेंस और सिक्योरिटी को हमेशा तीन पिलर्स में डिवाइड किया जाएगा। एक हो गया पिलर नंबर वन डिफेंस का, जहां पे हमारी आर्मी उनकी आर्मी, हमारी एयरफोर्स उनकी एयरफोर्स, हमारी नेवी उनकी नेवी आपस में एक्सरसाइजेस कर रहे हैं, एक दूसरे के साथ अलग अलग जो है कोऑपरेशन वाले कोऑपरेटिव मेजर्स ले रहे हैं कि उनकी आर्मी हमारे यहाँ आ रही है, हमारी उनके यहाँ जा रही है, इस प्रकार से। That is defence collaboration. Second है डिफेंस टेक्नोलॉजी। ध्यान से समझेंगे, डिफेंस अलग है, डिफेंस टेक्नोलॉजी अलग है। टेक्नोलॉजी का मतलब कि कोई इंपॉर्टेंट रेडार हो गया, कोई इंपॉर्टेंट स्टेल्थ टेक्नोलॉजी हो गई, कोई इंपॉर्टेंट एंटीना हो गया, कोई इंपॉर्टेंट ऐसी सबमरीन टेक्नोलॉजी हो गई, कोई ऐसी इंपॉर्टेंट हेलीकॉप्टर की, फाइटर जेट्स की टेक्नोलॉजी हो गई, हॉविट्जर गन की कोई टेक्नोलॉजी हो गई। इस प्रकार से जो अलग अलग टेक्नोलॉजीज होती हैं उनका जो एक्सचेंज होता है उसे हम कहते हैं डिफेंस टेक्नोलॉजी। समझिए आप, पहले वाले पिलर में क्या था? आर्मी नेवी एयरफोर्स का एक्सचेंज और बातचीत। सेकंड वाले पिलर में क्या बात हो रही है? टेक्नोलॉजी एक्सचेंज, कि ठीक है जापान ने कोई बहुत इंपॉर्टेंट एंटीना बनाया कि इसे आप अपने एयरप्लेन शिप में लगा दोगे तो दुश्मन को पता नहीं चलेगा कि आपका शिप आ रहा है। हमने बोला ठीक है वो एंटीना हमें दे दो, मतलब उस एंटीना का ब्लूप्रिंट हमें दे दो, बना हम खुद लेंगे, आप बस वो ब्लूप्रिंट हमारे को दे दो। टेक्नोलॉजी कि मतलब हम अपने डिफेंस को स्ट्रॉन्ग करेंगे आपकी टेक्नोलॉजी की मदद से, that is defence technology. And third pillar is defence equipment. Defence equipment मतलब कि बनी बनाई मिसाइल्स इधर से उधर भेज दी, बने बनाए टैंक्स, गन्स, हथियार, बॉम्ब्स इधर से उधर भेज दिए, इक्विपमेंट। तो आपको ध्यान रखना है कि इंडिया जापान के बीच में जो पूरा डिफेंस एंड सिक्योरिटी अरेंजमेंट है उसको आप थ्री पिलर्स में इस तरीके से डिवाइड कर सकते हो। एक हो गया डिफेंस, यानी कि जो आर्मी नेवी एयरफोर्स है, टेक्नोलॉजी कोई एंटीना, रेडार वगैरह, इक्विपमेंट, बने बनाए मिसाइल, बॉम्ब्स, ये सब। तो ये जो डिफेंस एंड security cooperation है इसमें इन तीनों पिलर्स के ऊपर बातचीत की जाती है और ये दिखाता है कि कैसे जापान हमारा एक special strategic and global partner है। इतना ही नहीं, इन सब के अलावा हमने और मुद्दों पे भी जापान से बात करी, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट था स्पेस, कि स्पेस कोऑपरेशन, अंतरिक्ष में किस प्रकार से कोऑपरेशन हो सकता है, मैरीटाइम अफेयर्स, समंदर में, इंडो पैसिफिक में फिशरीज, एनवायरनमेंट में कैसे कोलैबोरेशन हो सकता है। अफ्रीका के ऊपर आप देखिए कि यहाँ पे एक एशिया अफ्रीका इकोनॉमिक कॉरिडोर बन रहा है जो कि यहाँ जापान से निकलेगा, स्ट्रेट ऑफ मलक्का से पास होगा, इंडिया से होते हुए कीनिया जाएगा।
यह है एशिया अफ्रीका इकोनॉमिक कॉरिडोर, जो कि बनाया जा रहा है चाइना के बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव को काउंटर करने के लिए। चाइना का जो one belt one road initiative है उसको काउंटर करने के लिए इंडिया और जापान मिलके एशिया अफ्रीका इकोनॉमिक कॉरिडोर बना रहे हैं। इसलिए अफ्रीका के साथ भी इंडिया और जापान का काफी ज्यादा कोलैबोरेशन चालू है। तो ये पॉइंट आप ध्यान रखेंगे, एशिया अफ्रीका इकोनॉमिक कॉरिडोर, कि कैसे अफ्रीका और एशिया मिलके एक कॉरिडोर बना रहे हैं ग्रोथ का, to counter the one belt one road and the belt and road initiative of China. Basically जो एशिया अफ्रीका इकोनॉमिक कॉरिडोर है ये सस्टेनेबल फाइनेंसिंग के थ्रू बनाया जाएगा। क्या आपको पता है चाइना की आदत है कि वो छोटे देशों को कर्ज में डुबा देता है और फिर कहता है कि अपने पोर्ट और जमीन हमारे हवाले कर दो। हम वो काम नहीं करने वाले, और इसलिए Asia Africa growth corridor economic corridor जो है that will be based upon sustainable financing. ये हम सस्टेनेबल फाइनेंसिंग का इस्तेमाल करके बनाने वाले हैं, ठीक है। तो ये हो गया कोऑपरेशन इन अफ्रीका। इसके बाद इकोनॉमिक कोऑपरेशन की अर्थव्यवस्था में कैसे कोऑपरेशन किया जाएगा, ट्रेड में और रोबोटिक्स में, इन सब एरियाज में हमारा कोलैबोरेशन कोऑपरेशन किस प्रकार से इंक्रीज होगा, ये सब बात भी यहाँ पे की गई। इस पूरे स्लाइड में आपको प्रीलिम्स रिलेटेड कुछ फैक्ट्स मिलेंगे, क्योंकि आजकल UPSC Prelims में आईआर बेस्ड क्वेश्चंस काफी पूछने लगा है। तो जब ये सारी डिफेंस टेक्नोलॉजी और अपना एक्सरसाइजेस के ऊपर बातचीत हो रही थी, इक्विपमेंट के ऊपर बातचीत हो रही थी, तो वहां पे कई सारे कीवर्ड्स डॉक्टर एस जयशंकर और राजनाथ सिंह ने यूज करे, वो सारे कीवर्ड्स मैंने यहाँ पे मेंशन कर दिए हैं। ये प्रीलिम्स बेस्ड स्लाइड है, ये मेंस की स्लाइड कम है। हाँ ऑफकोर्स आप ये कंटेंट आंसर राइटिंग में यूज कर सकते हो, लेकिन यहाँ पे प्रीलिम्स के क्वेश्चन काफी निकल सकते हैं। तो देखिए, सबसे पहले बात की गई तरंग शक्ति एक्सरसाइज। इंडियन एयरफोर्स ने अभी कुछ समय पहले एक मल्टीलेटरल एक्सरसाइज लॉन्च करी थी, जहां पे अलग-अलग देश की एयरफोर्स ने आके पार्टिसिपेट किया था। उस एक्सरसाइज में जापान भी आया था। तो एक हो गया Tarang Shakti exercise hosted by India, multilateral exercise. फिर हो गया वीर गार्जियन। वीर गार्जियन जो है हमारी और जापान की बाईलेटरल एयर एक्सरसाइज है। देखिए तरंग शक्ति जो था वो मल्टीलेटरल था, मल्टीलेटरल का मतलब बहुपक्षीय, उसमें काफी सारे देश इन्वॉल्व थे। वीर गार्जियन सिर्फ और सिर्फ इंडिया और जापान की एक्सरसाइज है। तीसरा है अपनी मालाबार एक्सरसाइज। मालाबार एक्सरसाइज जो है इंडिया, यूएस, जापान और ऑस्ट्रेलिया की कॉमन नेवी की एक्सरसाइज है, तो मालाबार एक्सरसाइज याद रखेंगे। धर्म गार्जियन ये इंडिया और जापान की आर्मी, जो जमीन के ऊपर आर्मी होती है, उनकी एक्सरसाइज है। फिर आती है JIMEX, that is Japan India maritime exercise. ये सिर्फ और सिर्फ इंडिया और जापान की बायलेटरल नेवी एक्सरसाइज है। Multilateral air exercise Tarang Shakti, bilateral air exercise Veer Guardian, multilateral navy exercise Malabar, bilateral navy exercise JIMEX, bilateral army exercise Dharm Guardian, और इसके अलावा चीफ ऑफ स्टाफ के अलग अलग बातचीत। तो डिफेंस और ओवरऑल अपने security cooperation को आगे बढ़ाने के लिए हम क्या क्या कर रहे हैं, हम ये सारी चीजें भी कर रहे हैं, राइट। इसके अलावा मैंने आपको बताया कि टेक्नोलॉजी जो होता है, जो डिफेंस टेक्नोलॉजी होता है, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है इंडिया जापान के डिफेंस और सिक्योरिटी रिलेशनशिप का। रिसेंटली जो टू प्लस टू डायलॉग हुआ उसमें जापान ने बोला कि हम आपको अपना यूनिकॉर्न दे देंगे। यूनिकॉर्न क्या है? यूनिफाइड कॉम्प्लेक्स रेडियो एंटीना। ये एक स्पेशल टाइप का एंटीना है जो शिप्स के अंदर लगता है, और वो लगने के बाद ये पता नहीं चलता कि सामने से कोई शिप आ रहा है। मतलब जैसे अगर हमने अपने शिप्स में ये यूनिकॉर्न एंटीना लगा लिया तो पाकिस्तान चाइना को पता नहीं चलेगा कि हमारा कोई शिप वहां से गुजर रहा है। इस टाइप का एक unicorn, that is unified complex radio antenna, Japan ने बनाया था। रिसेंटली ये बात करी गई कि जापान हमें वो एंटीना ट्रांसफर कर देगा, यानी कि उसकी टेक्नोलॉजी जो है हमें दे देगा और हम उसे अपने शिप्स में लगा पाएंगे। साथ में इंडिया जापान ने एक जॉइंट वर्किंग ग्रुप बनाया है on defence equipment and technology cooperation. आप देखिए मैंने आपको क्या बताया था, defence, defence technology and defence equipment, ये तीन एरियाज होते हैं कोऑपरेशन के। उसमें से जो दो एरियाज हैं, अपना इक्विपमेंट वाला टेक्नोलॉजी वाला, कि एंटीना वगैरह ले लिया, मिसाइल बम वगैरह इधर से उधर ट्रांसफर कर दिए, उनके ऊपर जो इक्विपमेंट और टेक्नोलॉजी कोऑपरेशन के ऊपर एक जॉइंट वर्किंग ग्रुप बनाया गया, जहां पे हमारे जो ब्यूरोक्रेट्स डिप्लोमेट्स हैं वो जापान के साथ बातचीत करेंगे। साथ में ये बात की गई कि देखिए हथियार लेना देना, शिप बनाना, ये एंटीना वगैरह एक्सचेंज करना तो चलता रहेगा, लेकिन एक बहुत बड़ी उभरती हुई इंडस्ट्री है that is known as ship maintenance. Ship maintenance का मतलब कि अब जहाज चलेगा तो खराब भी होगा, कभी कोई स्पेयर पार्ट खराब हो गया, कभी शिप में छेद हो गया, कभी उसका एंटीना काम नहीं कर रहा, कभी उसका रेडार काम नहीं कर रहा, कभी उसमें बोयंसी ठीक से मेंटेन नहीं हो रही है। इस तरीके से शिप में चलते चलते प्रॉब्लम्स आती हैं। कभी उसमें मिसाइल ठीक से लोड नहीं हो रही, एयरक्राफ्ट कैरियर है तो प्लेन ठीक से लैंड नहीं हो रहा, उसका जो सरफेस है वो रफ हो रहा है, वट एवर प्रॉब्लम्स। अगर जहाज चलेगा तो प्रॉब्लम्स आएंगी भी। इसे कहते हैं शिप मेंटेनेंस। शिप मेंटेनेंस को लेके इंडिया जापान ने बात करी कि इंडिया में हम एक शिप मेंटेनेंस इंडस्ट्री सेटअप करेंगे कि इंडिया का कोई भी शिप खराब हो रहा है तो वो इंडिया में रिपेयर हो, और जापान का अगर कोई शिप खराब हो रहा है तो वो उसे इंडिया भेजें और हम उसे यहाँ पे रिपेयर करेंगे। इस प्रकार से इंडिया में शिप मेंटेनेंस इंडस्ट्री को आगे बढ़ाने की बात की जा रही है।
साथ में ये बोला कि आपस में बायलेटरली हम अपने डिफेंस टेक्नोलॉजी और इक्विपमेंट्स को प्रमोट करेंगे ही, लेकिन इंडो पैसिफिक में दूसरे देशों के साथ भी हम डिफेंस इक्विपमेंट को प्रमोट करेंगे, डिफेंस कोलैबोरेशन को प्रमोट करेंगे, जिससे कि हम free open inclusive Indo Pacific बना सकें। यानी कि उन्होंने बोला कि डिफेंस के डोमेन में जो हमारा बायलेटरल कोऑपरेशन चल रहा है वो तो चलेगा ही, लेकिन बायलेटरल कोऑपरेशन के साथ साथ जो हमारा मल्टीलेटरल कोऑपरेशन है दूसरे देशों के साथ, पर्टिकुलरली इंडो पैसिफिक में, उसको हम आगे बढ़ाएंगे, जिससे चाइना जो अपना एक्सपेंशनिज्म कर रहा है उसको रोका जा सके। चाइना का उन्होंने नाम नहीं लिया, लेकिन रेफरेंस उसी चीज के ऊपर था कि चाइना को रोकने के लिए छोटे देशों को समर्थ बनाया जाएगा, छोटे देशों को पावरफुल बनाया जाएगा, जिससे कि वो चाइना को एक्सपेंशनिज्म करने से रोक सकें। तो आपको क्या समझना है कि इंडिया और जापान का इंडो पैसिफिक में जो कोऑपरेशन है वो बायलेटरल भी है और वो मल्टीलेटरल भी है। जो मैंने फ्लो चार्ट बनाया था वो फ्लो चार्ट आपको अपने माइंड में रखना है। आगे बढ़ने से पहले अपना सीसैट का फाउंडेशन कोर्स कंप्लीट और पॉलिटी का complete foundation course with bare act analysis दोनों ही मेरी वेबसाइट पे अवेलेबल हैं। इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इन कोर्सेज को आप इंग्लिश और हिंदी लैंग्वेजेस में ज्वाइन कर सकते हैं। अब आपको पता है कि इंडिया जो है वो सबसे ज्यादा पीड़ित आतंकवाद से है। पाकिस्तान जैसे देश जो हैं हमारे यहाँ आतंकवाद को स्पॉन्सर करते हैं, जिसकी वजह से हमें काफी प्रॉब्लम होती है। ऐसे में काउंटर टेररिज्म के ऊपर बातचीत की गई। मैंने आपको पिछले वाली स्लाइड में भी बताया था कि joint working group on counter terrorism बनाया गया है, जहां पे काउंटर टेररिज्म, आतंकवाद को रोकने की बातचीत की जाएगी। तो यहां पे कुछ स्पेसिफिक बातें की गई काउंटर टेररिज्म को लेके कि जो आतंकवाद की प्रॉब्लम है उसको किस प्रकार से रोका जा सकता है। सबसे पहले इंडिया और जापान ने बोला कि टेररिज्म और एक्सट्रीमिज्म किसी भी फॉर्म में, किसी भी मैनिफेस्टेशन में बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। We condemn terrorism and extremism in all its forms and manifestations, कि आप टेररिज्म का कोई भी जस्टिफिकेशन नहीं दे सकते, आतंकवाद को आप कैसे भी जस्टिफाई नहीं कर सकते। You can not justify terrorism using any reason. And terrorism, extremism और साथ में क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म खत्म होना चाहिए। अब देखिए, ये जो क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म है ये जापान में तो नहीं है, ये इंडिया में है। यानी कि पाकिस्तान का नाम लिए बिना पाकिस्तान की तरफ इशारा करते हुए जापान ने बोला कि पाकिस्तान को एक क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म रोकना चाहिए। आप समझिए कि यहां पे कैसे आपको एक डिप्लोमेटिक हिंट मिलता है। डिप्लोमेसी इज अबाउट कि आपने नाम भी नहीं लिया और बात भी कन्वे कर दी। कि जैसे हम जब चाइना की बात कर रहे थे तो हमने बोला free open and inclusive Indo Pacific, freedom of navigation and overflight, peaceful inclusive and prosperous Indo Pacific.
ASEAN centrality, ASEAN unity, ये सारे कीवर्ड्स के थ्रू हमने चाइना को एक रेफरेंस देने की कोशिश करी। सिमिलरली पाकिस्तान का नाम लिए बिना हम यहाँ पे पाकिस्तान को एक सिग्नल दे रहे हैं जापान के साथ मिलके कि आप जो ये क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म इंडिया में स्पॉन्सर करते हो यूजिंग अलकायदा, आईसिस, लश्कर तैयबा, जैश ए मोहम्मद, हिजबुल मुजाहिदीन, इन टेरर आउटफिट्स को यूज करके जो आप भारत में क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म स्पॉन्सर कर रहे हो वो रुकना चाहिए। ये सारे के सारे टेरर ऑर्गेनाइजेशंस के नाम लिए गए और एक क्लियर कट एक हिंट है कि क्योंकि ये आतंकवादी संगठन पाकिस्तान में ही पनपते हैं तो पाकिस्तान को इंटरनेशनल फोरम पे एक आवाज दी गई कि आप ये जो क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म इंडिया में स्पॉन्सर कर रहे हैं, वायलेंट एक्सट्रीमिज्म इंडिया में फैलाने की कोशिश कर रहे हैं, ये चीज रुकनी चाहिए। साथ में टेरर फाइनेंसिंग और आतंकवाद को पैसा देने के जितने भी चैनल्स हैं उन सब के ऊपर भी रोक लगाई जानी चाहिए। यानी कि आतंकवाद के ऊपर रोक लगाना काफी नहीं है, टेरर फाइनेंसिंग भी रुकनी चाहिए। तो आप समझिए, आपको यहाँ पे अपने थोड़े से डोमेन्स जो हैं वो इंक्रीज करने होंगे। कहने का मतलब है कि जब हम डिफेंस की बात करते हैं तो डिफेंस का मतलब सिर्फ एक्सरसाइजेज नहीं होता, जाइमैक्स, तरंग एटसेट्रा, सिर्फ एक्सरसाइजेज नहीं होता। डिफेंस का मतलब होता है defence exercises, defence technology and defence equipment. Similarly जब हम आतंकवाद की बात करते हैं तो आतंकवाद का मतलब सिर्फ आतंकवादी संगठन नहीं होता। Terrorism does not only mean terror outfits, इसका मतलब टेरर फाइनेंसिंग भी होता है। You have to include terror financing in that also, right. इसके अलावा यूनाइटेड नेशंस के ऊपर बात की गई। आपको पता है कि इंडिया और जापान दोनों ही यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में परमानेंट मेंबरशिप चाहते हैं। तो ये बात की गई कि हमें पूरे तरीके से यूनाइटेड नेशंस को और यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल को रिफॉर्म करना होगा। इंडिया ने बोला कि हम जापान को परमानेंट मेंबर बनते देखना चाहते हैं और जापान ने भी हमारी परमानेंट मेंबरशिप को सपोर्ट करा। अब आते हैं इकोनॉमिक कोऑपरेशन पे कि जो हमारा 2+2 की मीटिंग हुई वहां पे अर्थव्यवस्था से रिलेटेड क्या बात हुई। जापान ने सबसे पहले बोला कि इस पूरे कोऑपरेशन में हमारा जो सबसे बड़ा प्रायोरिटी है वो है कि हमारे को इंडिया में हाई स्पीड रेल बनानी है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी नॉर्थ ईस्ट इंडिया के ऊपर बहुत ज्यादा फोकस करते हैं, इसलिए हमें नॉर्थ ईस्ट को डेवलप करना है और नॉर्थ ईस्ट की बे ऑफ बंगाल के साथ कनेक्टिविटी इंप्रूव करनी है। ये तीन ऐसे एरियाज हैं जहां पे जापान हमारे को काफी सपोर्ट करता है। साथ में स्मार्ट सिटीज मिशन में भी जापान हमारे को काफी सपोर्ट करता है। तो हाई स्पीड रेल हो गया, स्मार्ट सिटीज मिशन हो गया, नॉर्थ ईस्ट की डेवलपमेंट हो गई और नॉर्थ ईस्ट की बे ऑफ बंगाल से कनेक्टिविटी हो गई। साथ में हमारे यहाँ की जो इंडस्ट्रीज हैं उनको किस प्रकार से आगे बढ़ावा दिया जा सकता है वो बात की गई। और जापान ने बोला कि बाय 2027 हम चाहते हैं कि इंडिया और जापान के बीच में इन्वेस्टमेंट 5 ट्रिलियन येन का हो।
फाइव ट्रिलियन डॉलर नहीं लिखा है, फाइव ट्रिलियन येन लिखा है। ये फैक्ट नोट कर लीजिए, मेंस में एसे में लिखने के काम आ सकता है कि ग्लोबलाइजेशन कैसे बढ़ रहा है, इंडिया जापान इकोनॉमिक कोऑपरेशन कैसे बढ़ रही है, India Japan special strategic and global partnership के क्या contours हैं, क्या पिलर्स हैं। तो उन सब जगहों पे आप ये स्टेटिस्टिक्स और डेटा मेंशन कर सकते हैं कि बाय 2027, 2027 तक इंडिया जापान के बीच में जो ओवरऑल इन्वेस्टमेंट होगा वो फाइव ट्रिलियन येन का होगा। साथ में ग्रीन टेक्नोलॉजीज और डिजिटल टेक्नोलॉजीज में भी दोनों देश आपस में कोलैबोरेट करने वाले हैं। ये दोनों कोर्सेज आप देख लेंगे, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। Most comprehensive courses and one stop solution है सीसैट और पॉलिटी। इस बार इंडिया और जापान में हमारे को एक बहुत इंपॉर्टेंट डायमेंशन देखने को मिला, दैट इज स्पेसिफिकली महिलाओं का role, role of women. Usually India की इस बारे में बहुत कम देशों से बात होती है, लेकिन यहां पे एक बहुत अच्छा क्वेश्चन बन सकता है कि जेंडर को किस तरीके से बढ़ावा दिया जाता है डिप्लोमेसी में। जेंडर इक्वालिटी, जेंडर एम्पावरमेंट, महिलाओं का सशक्तिकरण किस प्रकार से विदेश नीति के माध्यम से किया जा सकता है। How foreign policy can be used to empower the other gender, to empower females, to empower gender equality, to bring gender equality, how foreign policy can be used. India Japan ने बोला कि हम हमारी विदेश नीति में महिलाओं को एक बहुत इंपॉर्टेंट पिलर की तरह देखते हैं और इसलिए हम ये समझते हैं कि महिलाएं, फीमेल्स, उनका एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल है कॉन्फ्लिक्ट्स को खत्म करने में, अलग-अलग जगह पे जो लड़ाइयां हो रही हैं उनको रुकवाने में, उनको खत्म करने में फीमेल्स का एक काफी इंपॉर्टेंट रोल है। रिलीफ को डिलीवर करने में, राहत पहुंचाने में, डिजास्टर आ गया अब रिलीफ पहुंचाना है तो उसमें महिलाओं का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। रिकवरी एफर्ट्स में कि उसके बाद रिहेबिलिटेशन करना है, रीसेटलमेंट करना है, कुछ चीजें बिल्ड करनी है, उसमें महिलाएं एक बहुत इंपॉर्टेंट पिलर हैं। एंड पीस एफर्ट्स में कि आपको कहीं पे भी अगर लड़ाई रुकवानी है तो उसमें फीमेल्स का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। ऐसे में जापान का एक इनिशिएटिव है that is known as WPS initiative, women peace and security initiative. India और जापान ने बोला कि जो डब्ल्यूपीएस इनिशिएटिव है इसके तहत हम महिलाओं के रोल को एक्सप्लोर करेंगे जिससे उनका एम्पावरमेंट हो और वो इन सब चीजों के लिए हम महिलाओं को आगे ला सकें। साथ में अलग-अलग देशों में जो हम अपने पीस कीपिंग मिशंस भेजते हैं, आपको पता है कि India is the largest contributor at the United Nation peace keeping missions. उन पीस कीपिंग मिशंस में भी महिलाओं का जो रोल है वो इंक्रीज किया जाएगा। एंड हेंस ये एक लौता ऐसा रिलेशनशिप है इंडिया और जापान का जहां पे फीमेल्स को लेके इतनी कॉम्प्रिहेंसिवली बात की जाती है।
ऑल्सो आपने एक टर्म सुना होगा न्यूज में, दैट इज सॉफ्ट पावर या फिर सॉफ्ट डिप्लोमेसी, कि मतलब पीपल टू पीपल कॉन्टैक्ट्स हो गया, एजुकेशन हो गया, हेल्थ हो गया, टूरिज्म हो गया, उनके माध्यम से हम कैसे अपने रिलेशनशिप को, अपने फॉरेन पॉलिसी को आगे बढ़ाते हैं, उन बारे में भी बात की गई। सबसे पहले ये बोला गया कि ट्रैवल एंड टूरिज्म का इस्तेमाल करके पीपल टू पीपल कॉन्टैक्ट जो हैं उनको बढ़ाया जाएगा। हमारे लोग जापान जाएंगे घूमने, जापान के लोग बोध गया और इधर वाराणसी और सारनाथ आएंगे, बाकी जगहों पे भी घूमने आएंगे। साथ में इंडिया ने एक नया कॉन्सुलेट खोला है फुकुओका में। जब भी एक देश दूसरे देश में नया कॉन्सुलेट, अपना दूतावास खोलता है, तो वो दिखाता है कि हम उस देश को कितनी इंपॉर्टेंस देते हैं और हमारे कितने लोग वहां पे जा रहे हैं। इंडिया ने अगर फुकुओका में अपना एक नया कॉन्सुलेट खोला है तो इसका मतलब फुकुओका के आसपास इंडियंस की जो तादाद है वो इंक्रीज हो रही है। इंडियंस वहां पे घूमने तो जा ही रहे हैं, लेकिन साथ में क्योंकि जापान की पॉपुलेशन अब बूढ़ी हो रही है तो वहां की मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज और इंजीनियरिंग इंडस्ट्रीज में भी काम करने काफी इंडियंस जा रहे हैं। ऐसे में उन लोगों की सुरक्षा के लिए इंडिया ने फुकुओका में एक नया दूतावास खोला है। ऑल्सो सितंबर 2024 का जो मंथ है वो इंडिया और जापान के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। हम यहाँ पे India month in Japan and Japan month in India observe करने वाले हैं कि जापान में एक महीने के लिए इंडिया से रिलेटेड कल्चर, टूरिज्म प्रमोट किया जाएगा और इंडिया में जापान से रिलेटेड कल्चर, टूरिज्म, ये सारी चीजें प्रमोट की जाएंगी सितंबर के महीने में। इसे हम कहते हैं सॉफ्ट डिप्लोमेसी। तो ये था हमारा India Japan 2+2 dialogue और ओवरऑल कॉम्प्रिहेंसिव रिलेशन इंडिया और जापान का, जहां से आपका जीएस पेपर 2, एसे और इंटरव्यू के काफी क्वेश्चंस निकलेंगे। इसके अलावा अपना पॉलिटी का फुल फ्लेजेड कोर्स और सीसैट का कॉम्प्रिहेंसिव कोर्स अवेलेबल है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, ज्वाइन कर सकते हैं।